तो चलिए आज बनाएंगे Alloo baingan ki मज़ेदार sabji। ये सब्ज़ी सबको तो पसंद नहीं आती, बच्चे बैंगन पसंद नहीं करते हैं, पर इस तरीके से आप बनाएंगे तो बच्चे भी जल्दी से चट कर जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इसके लिए मैंने चार से पाँच आलू लिए हैं। आलू मैंने मीडियम साइज़ के लिए थे, बहुत बड़े नहीं लेने हैं और उनको ऐसे लंबे लंबे टुकड़ों में काट लेना है। बहुत छोटा साइज़ मैंने नहीं किया है इसका, लंबाई में इसको काट लेना है। और इसी तरीके से हम लोग बैंगन को भी काटेंगे। तो आलू मैंने काट के धो के अच्छी तरीके से वॉश कर लिए हैं। तो चलिए अब बैंगन देख लेते हैं। बैंगन को भी देखिए मैंने इसी तरीके से चार बैंगन मैंने लिए थे और वो भी मीडियम साइज़ के बैंगन थे, बहुत बहुत मोटे वाले, भरवा वाले बैंगन नहीं थे, भरते वाले। तो इसी तरीके से मैंने बैंगन को भी छोटे पीसेस में काट लिया है और अच्छे से धो के वॉश कर लिया है। वॉश करके अलग से रख दूंगी मैं। इसके अलावा मैंने चार प्याज लिए हैं मीडियम साइज़ के, दो इंच अदरक का टुकड़ा, तीन हरी मिर्च ली है और छः से सात मैंने लहसुन की कलियां ली हैं। और इसके अलावा इनको सबको जो है पीस लेंगे मिक्सर में डाल के। और इसके अलावा चार से प्याज पाँच टमाटर लिए हैं और इनके भी अलग से प्यूरी बनाएंगे, प्याज के साथ नहीं बनाएंगे। तो अब क्या करेंगे, मैंने गैस में कढ़ाई रख ली है और इसमें मैंने ऑयल डाला है। मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल का, सरसों के तेल का यूज़ किया, आप अपनी पसंद का कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो ऑयल को अब गर्म होने देंगे और ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। और इसके साथ ही हम इसमें अपने जो वॉश किए हुए आलू और बैंगन थे वो सब डाल देंगे इसके अंदर। और फ्लेम को बिल्कुल हाई रखना है, लो बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर फ्लेम को लो कर देंगे तो बैंगन और आलू हमारे बिल्कुल पिच-पिचे से हो जाएंगे। तो हाई फ्लेम पे इसको तलना है। और मेन इसका पर्पस ये है कि हमको बैंगन और आलू पे एक अच्छी सी कोटिंग लानी है। जो फ्राई की हुई कोटिंग होती है ना, जैसे रेड रेड से हो जाते हैं आलू बैंगन तलने के बाद, उस तरीके की कोटिंग लानी है। और अगर हम लोग गैस को स्लो कर देंगे तो वो बिल्कुल ही मुलायम हो जाएंगे और बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे खाने में, मैशी मैशी से हो जाएंगे। तो देखिए आलू और बैंगन हमारे फ्राई हो रहे हैं। देखिए इनमें अब कलर आना स्टार्ट हो गया है। देखिए रेड टाइप का कलर आ रहा है बैंगन के ऊपर भी। ये देखिए इसी तरीके का कलर हम लोग को चाहिए और इसीलिए हम लोग को फ्लेम को हाई रखना है। तो अब क्या करेंगे, आलू और बैंगन हमारे फ्राई हो गए, इनको निकाल के अलग रख लेंगे। तो अब हम लोग मसाले का एक मिक्सचर बना लेंगे। तो इसके लिए मैंने एक छोटे से बाउल में जो है तीन से चार चम्मच पानी लिया है, पीने वाला सादा पानी, और इसमें कुछ मसाले डालेंगे। आधा चम्मच मैंने इसमें छोटा चम्मच हल्दी डाली है, कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, आप चाहें तो तीखी वाली भी डाल सकते हैं। दो चम्मच मैंने इसमें पिसा धनिया डाला है और जीरा पाउडर डाला है आधा चम्मच। मसालों को बेसिकली हम लोग को पानी में भिगो के रखना है और आधा चम्मच ही मैंने इसमें सौंफ पाउडर डाल दिया। सबको मिला के और साइड में मसालों को भीगने के लिए रख देंगे। इससे जो है सब्जी में फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जैसे हम लोग सूखे मसाले डालते हैं ना, अगर ऐसे डालेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब क्या किया मैंने, उसी जिसमें मैंने बैंगन आलू तला था ना, उसमें से ऑयल थोड़ा कम कर दिया। फिर ऑयल को गर्म किया पैन को, कढ़ाई को, और उसमें मैंने जीरा डाल दिया। आधा से पौन चम्मच इसमें मैंने जीरा डाल दिया है। जीरा फ्राई हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, जो प्याज, लहसुन, अदरक, टमाटर, टमाटर नहीं, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च पीस के रखी थी ना, वो वाला इसमें मिक्सचर डाल देंगे।
मिक्सचर डाल देंगे। तो इसको भी अब अच्छे से मिला के भूनेंगे हम लोग। ये सारा मैंने डाल दिया है इसके अंदर। और इसको अच्छे से हम लोग को भूनना है और तेल को जो है बहुत ज़्यादा कम नहीं डालना है क्योंकि तेल में ही इसकी अच्छे से भुनाई होगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो अभी हमारा जो है भुन रहा है मसाला। तो देखिए इस तरह का कलर हम लोग को लेके आना है, इससे लाइट नहीं रखना है और इससे डार्क भी नहीं रखना है। डार्क रखेंगे तो कड़वा हो जाएगा और लाइट रखेंगे तो भी स्वाद अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरह का कलर आने तक हम लोग को प्याज, लहसुन, अदरक को भूनना है और जब ये पूरा भुन जाएगा तो इसमें हम लोग टमाटो की प्यूरी डाल देंगे। नहीं, पहले इसमें वो मसाला डालेंगे जो हम लोगों ने पानी में भिगो के रखा था ना, डिप करके रखा था, वो वाला पहले पानी डाल देंगे इसके अंदर मसाले वाला। तो इससे क्या होगा कि मसाले जो हैं यहाँ पे अच्छी तरीके से प्याज, लहसुन के साथ भुन जाएँगे और बहुत ही अच्छा सा स्वाद आ जाएगा। और मसालों का कच्चापन भी इस तरीके से बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगा और वो भुन जाएँगे अच्छे तरीके से। तो देखिए ये सब भुन रहा है हमारा मसाला और इसको तब तक भुनेंगे जब तक कि जो है हमारा मसाला ऑयल ना छोड़ दे। देखिए अब यही इसी तरीके से हमको भूनना है। अब हम इसमें जो है अपना टमाटर वाला मिक्सचर डाल देंगे। ये देखिए चार से पाँच टमाटर लिए थे ना, उसको पीस लिया था मिक्सी में और वो डाल देंगे और इसको भी अच्छे तरीके से भून लेंगे। फ्रेंड्स, जो लोग मेरे वीडियो पे, चैनल पे अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को। मेरी वीडियोस को लाइक करिए, शेयर करिए और बताइए कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसे लगती हैं। तो देखिए ये हमारा मसाला भुन रहा है और इस तरीके से देखिए भुन के बिल्कुल रेडी हो गया हमारा मसाला। तो अब क्या करेंगे, जो आलू और बैंगन हम लोगों ने फ्राई करके रखे थे वो इसमें इस समय पे डाल देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें आलू और बैंगन फ्राई किए हुए डाल दिए हैं और इसको सब अच्छे से मिला देंगे अच्छी तरीके से सबको, ताकि सारी मसाले की कोटिंग जो है हमारे आलू और बैंगन के ऊपर अच्छी तरीके से चढ़ जाए। अब क्या करेंगे, हम लोग इसमें अब नमक डाल देंगे। नमक अभी तक मैंने इसमें कहीं पे भी नहीं डाला था, तो अब इसमें जो है नमक डाल देंगे। मसाले तो सारे डाले थे पर उसमें नमक नहीं डाला था, तो इस स्टेज पे आके नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। और मैंने इसमें सेंधा नमक का यूज़ किया, आप लोग जो नमक प्रेफर करते हो वो इसमें डाल सकते हैं। तो देखिए अब नमक डाल दिया और मैंने सबको अच्छी तरीके से मिला दिया है और अभी भी सब कुछ अच्छी तरीके से भुन रहा है। अब इस समय थोड़ा सा मैंने इसमें करीब आधा ग्लास के करीब पानी डाल दिया है, ताकि आलू बैंगन में जो भी थोड़ा बहुत कच्चापन अभी बचा हो वो इसके साथ ही इसमें पक जाएगा पानी के साथ ही। तो अब हम लोग उसको ढक्कन लगा के और इसमें मैंने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है अब इस स्टेज पे और सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो अब इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया से भी बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाएगी और बहुत अच्छा स्वाद इस सब्जी का बढ़ जाएगा। और सब फिर से सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। देखिए बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनकर ही रेडी होती है, आप लोग इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। तो अब इसको क्या करेंगे, ढक करके पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे रख देंगे ताकि आलू बैंगन में अगर जो भी कच्चापन हो वो अच्छे से आ, सही से गल जाए हमारे आलू बैंगन और बहुत अच्छा टेस्ट आ जाए उनके अंदर सारे मसालों वगैरह का। तो पाँच मिनट हो गए, अब मैं इसको खोल रही हूँ। देखिए कितनी अच्छी अच्छी सी कलर आ गया हमारी सब्ज़ी का, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है इसकी। तो अब लगभग हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। आलू को मैं चेक कर रही हूँ, देखिए आलू भी हमारा गल गया है। तो अब हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। और फिर से मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया है, ऊपर से गार्निशिंग कर दी है इसकी। तो फ्रेंड्स कैसी लगी मेरी वीडियो आप लोग मुझे बताइएगा और मेरी वीडियोस को शेयर करिए, लाइक करिए और जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलूँगी आपसे अगली वीडियो में। बाय।